हाय गाइस, स्वागत है आप सभी का मेरे channel FitLifeByAmita पे। कैसे हो आप सब? I hope कि आप सब अच्छे होंगे। आज की जो वीडियो है वो बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक पे मैं आप लोगों को डिटेल्स देने वाली हूँ, वो है Visitor Tourist Visa। यानी कि अगर आप इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल से अमेरिका घूमने आना चाहते हैं तो उसके लिए कौन सा वीज़ा लगता है। तो आज की इस वीडियो में मैं सारे डिटेल्स आप लोगों को बताने वाली हूँ और सारे स्टेप्स बताऊंगी कि आपको क्या-क्या स्टेप्स फॉलो करना है और क्या-क्या रिक्वायरमेंट है अगर आप लोगों को Visitor Visa चाहिए यूएस आने के लिए। दो टाइप के वीज़ा हैं, बी वन और बी टू, और दोनों की, अ, जो ऑलमोस्ट रिक्वायरमेंट है सेम है और साथ में जो ड्यूरेशन है, जो ये वीज़ा की वैलिडिटी है बी वन और बी टू वीज़ा की, दोनों केस में सेम मिलती है। तो चलिए मैं क्विकली इन दोनों के डिफरेंसेस को बता देती हूँ कि बी वन वीज़ा किस कैटेगरी को मिलता है और बी टू वीज़ा किस कैटेगरी को मिलता है। तो बी वन वीज़ा अगर आप किसी भी बिजनेस रिलेटेड ट्रिप से आ रहे हैं यूएस, किसी कॉन्फ्रेंस को अटेंड करने के लिए आ रहे हैं, या अगर आपका कॉलेज आपको यहाँ पे कोई सेमिनार वगैरह अटेंड करने के लिए भेज रहा है यूएस, तो उसके लिए आपको बी वन वीज़ा मिलता है। या फिर कोई भी बेसिकली बिजनेस डील से रिलेटेड अगर आप अमेरिका आ रहे हैं तो उसके लिए आपको मिलेगा बी वन वीज़ा। और बहुत सारे लोगों ने मुझे पूछा है कमेंट करके कि अगर वो बिज़नेस करना चाहते हैं अमेरिका आके तो उन्हें कौन सा वीज़ा मिलेगा। तो उनके लिए, आप सबके लिए दोस्तों, जो भी यहाँ आके बिज़नेस करना चाहते हैं उनको मिलेगा बी वन वीज़ा। तो ये वीडियो ध्यान से पूरे एंड तक जानने और समझने की कोशिश करिए। और हाँ, आप सब जैसा जानते हो कि आप सबके कमेंट्स को मैं बहुत सीरियसली लेती हूँ और कोशिश करती हूँ कि आप जो भी मुझसे पूछते हो उस पर मैं वीडियो बनाऊँ। तो इसीलिए अगर आपके मन में कोई भी टॉपिक है जो आप चाहते हो कि मैं वीडियो बनाऊँ तो नीचे कमेंट करें और मुझे बताएं कि आप किस टॉपिक पे चाहते हो मैं वीडियो बनाऊं, और मैं डेफिनेटली कोशिश करूंगी कि आप सबके लिए उस टॉपिक पे वीडियो बनाऊं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं बी टू वीज़ा की। तो अगर आप घूमने के पर्पज़ से अमेरिका आना चाहते हैं या किसी मेडिकल पर्पज़ से, अ, अमेरिका आना चाहते हैं या फिर अपने रिलेटिव को विजिट करने के लिए अमेरिका आना चाहते हैं तो आपको मिलेगा विजिटर या टूरिस्ट वीज़ा, जो होता है B two, B two visa. So guys, पहला स्टेप क्या है अगर आपको बी वन या बी टू वीज़ा चाहिए? जो सबसे पहला स्टेप है, आपके पास पासपोर्ट होना चाहिए, यानी कि आप जिस भी कंट्री के हैं आपके पास वहाँ का पासपोर्ट होना चाहिए। सेकंड स्टेप आपको क्या चाहिए, आपको D S one sixty form भरना है और उस फॉर्म में बेसिकली आपको बहुत सारे डिटेल्स फिल करने होते हैं और क्योंकि वो फॉर्म काफ़ी बड़ा होता है और बहुत सारे डिटेल्स फिल करने होते हैं तो मैं इस फॉर्म को भरने के लिए एक अलग से वीडियो बनाऊंगी जहां मैं आप लोगों को सारी डिटेल्स दिखाऊंगी कि क्या-क्या चीज़ें भरनी होती है इस फॉर्म में और क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स वगैरह चाहिए होता है जब आप D S one sixty form भरते हो। तो, तो चलिए फिर भी मैं D S one sixty form का क्विकली आप लोगों को एक बता दूं कि D S one sixty form में आप लोगों को क्या-क्या डिटेल्स भरना पड़ेगा। पाँच साल आप कहाँ रहे हो वो दिखाना होगा, या फिर पास्ट में आप किस किस कंट्री गए हो वो दिखाना पड़ेगा। और, आपका जो पर्सनल इन्फॉर्मेशन है वो डालना पड़ता है, यानी कि आप आ, क्या करते हो, ये सारी डिटेल्स आपको D S one sixty form में डालनी पड़ेगी। और गाइज़ मैं D S one sixty form में डिटेल में वीडियो बनाऊंगी जल्दी ही और बताऊंगी कि कैसे फॉर्म ये भरा जाता है। तो मेरे चैनल को Subscribe ज़रूर कर लें, क्योंकि अगर आप Subscribe नहीं करोगे तो हो सकता है आप मिस कर दो मेरी वीडियोस। तो नीचे बेल आइकॉन को हिट कर लो ताकि मैं जब भी कोई वीडियो अपलोड करूं आप लोगों को नोटिफिकेशन जाए और मेरी वीडियोस आप मिस ना करो। और गाइज जैसे ही आप D S one sixty form भर देते हो फिर आपको इंटरव्यू शेड्यूल करना होता है, तो उसके लिए वन सिक्सटी डॉलर्स पे करना होता है और तभी आप इंटरव्यू शेड्यूल कर सकते हो और यूएस कॉन्सुलेट में जाके इंटरव्यू दे सकते हो। और जैसा मैं अपने हर एक वीडियो में बताई हूँ कि इंडिया में पांच कॉन्सुलेट्स हैं, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता, हैदराबाद और दिल्ली। तो इन पांचों कॉन्सुलेट्स में से आपको एक कॉन्सुलेट सेलेक्ट करके इंटरव्यू और बायोमेट्रिक्स का डेट सेलेक्ट करना है। और आप लोगों को दो दिन तो लगेगा ही लगेगा, क्योंकि बायोमेट्रिक्स भी होता है और इंटरव्यू भी होता है और ये दोनों चीज़ें एक दिन में नहीं होती। तो आप जहाँ पे भी जा रहे हो, जिस भी यूएस कॉन्सुलेट में जा रहे हो, वहाँ का दो दिन का स्टे आप लोगों को ज़रूर रिजर्व करके रखना है ताकि आप बायोमेट्रिक्स और इंटरव्यू दोनों दे के आओ। और जो दूसरी रिक्वायरमेंट है गाइज वो मैं आप लोगों को बता दूं कि अगर आप टूरिस्ट वीज़ा पे यहाँ आ रहे हो, यानी कि आप ये बता रहे हो कि मैं घूमने के पर्पज़ से अमेरिका जाना चाहता हूँ, अगर आप दो हफ्ते के लिए यूएस आना चाहते हो, यानी कि मैं चौदह दिन के हिसाब से बात करूँ, तो अगर आप चौदह दिन के लिए यूएस आना चाहते हो तो आपको हर एक दिन के लिए दो सौ साठ डॉलर, टू सिक्सटी डॉलर्स अपने बैंक में रखना होगा और बैंक स्टेटमेंट आपको वहाँ इंटरव्यू में मांगा जा सकता है जो आपको दिखाना पड़ेगा, क्योंकि यूएस गवर्नमेंट ये देखना चाहती है कि अगर आप यूएस आ रहे हो तो आपके पास उतने पैसे हैं कि नहीं कि आप दो हफ्ते यूएस में आके रह पाओ। ऐसा तो नहीं कि आप यूएस में ही आके रह जाओ और अपने कंट्री वापस नहीं जाओ। तो इसीलिए ज़रूरी है कि आप अपना बैंक स्टेटमेंट रेडी रखें, यानी कि आपके बैंक में पैसे होने चाहिए जितने भी दिन का आपका प्लान है। और अगर आप इसे आईएनआर में कैलकुलेट करना चाहते हैं तो आप अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से इसे कैलकुलेट कर सकते हो। सो हर दिन के हिसाब से आपको टू सिक्सटी डॉलर्स पे करना पड़ेगा। तो आप टू सिक्सटी डॉलर्स को मल्टीप्लाई कर लो टेन से और उसको मल्टीप्लाई कर लो, सेवेंटी थ्री सेवेंटी फोर डॉलर का रेट चल रहा है आज के हिसाब से, तो उसके हिसाब से आपको बेसिकली कैलकुलेट करना पड़ेगा अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से। तो उतना आपको अपने बैंक में दिखाना है, रखना है और वो स्टेटमेंट लेके जाना है जब आप इंटरव्यू के लिए जाओगे। प्लस नोट करने वाली बात यह है कि आपको एक और डॉक्यूमेंट की ज़रूरत पड़ेगी वहाँ, वो है पर्पस। आप लोगों को वहाँ दिखाना पड़ेगा कि आप किस पर्पस से जा रहे हो, या घूमने के पर्पस से जा रहे हो, या फिर मेडिकल का पर्पस है, या कोई रिलेटिव को विजिट करने जा रहे हो, तो वो भी एक डॉक्यूमेंट रख लेना आप अपने साथ।
और जो तीसरा एक बहुत इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है आपके इंटरव्यू के लिए वो ये है कि आपको अपने प्रॉपर्टी का कोई डॉक्यूमेंट साथ में लेके जाना है। अगर आपने प्रॉपर्टी का डॉक्यूमेंट नहीं भी है तो मम्मी पापा का प्रॉपर्टी, सो बेसिकली आपको अपने होम कंट्री का कुछ भी एक प्रॉपर्टी का डॉक्यूमेंट लेके जाना है और उन्हें दिखाना है अगर वो मांगते हैं तो। और उनके मांगने का एक यही कारण है दोस्तों कि वो जानना चाहते हैं कि कहीं आप अमेरिका में तो बसना नहीं चाहते। और वो प्रॉपर्टी देख के वो ये सोचते हैं कि अगर आपका प्रॉपर्टी आपकी कंट्री में है तो आप वो प्रॉपर्टी देखने, विजिट करने आओगे अपने होम कंट्री अमेरिका में, आपका सेटल होने का प्लान नहीं है। तो इसीलिए वो बेसिकली कोई प्रूफ देखना चाहते हैं कि आपका आपके होम कंट्री में कोई भी प्रॉपर्टी है या कोई ऐसा कुछ है जिसकी वजह से आप अपने होम कंट्री वापस फ्यूचर में जा सकते हो। तो बेसिकली आपका अगर प्रॉपर्टी है तो उसका डॉक्यूमेंट आप लेके ज़रूर जाना, या फिर आपके अगर पेरेंट्स का कोई प्रॉपर्टी है तो उसका भी डॉक्यूमेंट लेके जाना। और साथ में अगर आपके भाई बहन हैं तो बस ये प्रूफ होना चाहिए कि हाँ मेरे भाई बहन इस कंट्री में हैं, मेरे पेरेंट्स हैं, वो प्रूफ लेके जाना, क्योंकि उन्हें ऐसा रहता है कि हाँ आपके रिलेटिव आपके होम कंट्री में हैं तो आप वापस अपनी कंट्री ज़रूर जाओगे, अमेरिका में नहीं बसोगे। और अगर आपका कोई रिलेटिव अमेरिका में रहता है जो कि आपको इनवाइट कर रहा है, या फिर आप ये दिखा रहे हो कि मैं अपने किसी रिलेटिव को विज़िट करने जा रहा हूँ, तो आपको वो जो आपका रिलेटिव है उसका इनविटेशन लेटर आपको उस रिलेटिव से चाहिए रहेगा, तो आपको वो दिखाना है। प्लस साथ में उस जो रिलेटिव है उसका जो पे स्लिप है, यानी कि उसकी मंथली जो इनकम होती है वो पे स्लिप दिखाना होगा। और तीसरा उसका एम्प्लॉयमेंट वेरिफिकेशन दिखाना होगा। तो एम्प्लॉयमेंट वेरिफिकेशन यानी कि वो जिसकी भी कंपनी के लिए काम कर रहा है, सो उस कंपनी से वो एक लेटर ले सकता है कि हाँ मैं इस कंपनी के लिए काम करता हूँ, और वो आपको दिखाना पड़ेगा। तो ये सारे डॉक्यूमेंट्स आप रेडी करके ही इंटरव्यू के लिए जाना, क्योंकि कोई भी डॉक्यूमेंट वहाँ आपसे मांग सकता है। जैसे ही आपके पास ये सारे डॉक्यूमेंट आ जाते हैं तो आप लोगों को इंटरव्यू के लिए जाना होगा। और गाइज इंटरव्यू में आप ये सारे डॉक्यूमेंट्स मान लो दिखा दिया आपने और सब कुछ सही रहा, तो आपका जो वीज़ा है बायोमेट्रिक्स आपका होने के बाद, सो बायोमेट्रिक्स में बेसिकली जो आपका आई रेटिना है वो स्कैन करते हैं और फिंगरप्रिंट स्कैन करके लेते हैं। सो ये हो जाता है और इंटरव्यू हो जाता है, तो आपको एक हफ्ते के अंदर आपका वीज़ा अप्रूव हो जाएगा और आपको पासपोर्ट आपका वापस आ जाएगा। और अगर आप सब ये जानना चाहते हो कि यूएस आने में कितना खर्चा होता है, तो ये वाली वीडियो मैंने ऑलरेडी बनाई हुई है और बहुत अच्छे से मैंने डिटेल में समझाया है कि आपको क्या-क्या स्टेप्स फॉलो करने हैं और कितने पैसे लगते हैं। और वहाँ पे मैंने ये भी बताया है कि कब आपको टिकट सस्ती मिलेगी अगर आप अमेरिका आना चाहते हो। तो ये वीडियो ज़रूर देखना, आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। सो बी वन और बी टू वीज़ा की जो वैलिडिटी है वो 10 साल की होती है, लेकिन जो रूल है वो ये है कि आप सिर्फ 6 महीने यूएस के अंदर रह सकते हो, पर उसे भी एक्सटेंड आप करा सकते हो। तो चलिए बात करते हैं इसके एक्सटेंशन पे। तो मान लीजिए कि आपको वीज़ा मिल गया और आप 6 महीने के लिए यूएस आ जाते हो, सो बेसिकली छः महीने के बाद अगर आप चाहते हो कि मैं और आगे छः महीने एक्सटेंड करा लूँ, आप छः महीने से ज़्यादा एक्सटेंड नहीं करा सकते। तो अगर आप चाहते हो कि इसे और छः महीने एक्सटेंड करा लूँ ताकि आपका पूरा स्टे एक साल का हो जाए, तो उसके लिए भी कुछ रिक्वायरमेंट्स हैं। तो चलिए उन रिक्वायरमेंट्स पे क्विकली बात करते हैं। जो पहली रिक्वायरमेंट है वो ये है कि मान लीजिए आपका जो छः महीने है वो कंप्लीट हो रहा है दिसंबर में, तो जो आपका छः महीने का लास्ट डे है उससे छः हफ्ते पहले आपको एक्सटेंशन के लिए अप्लाई करना होगा। छः वीक से लेट मत करिएगा। तो जब भी आपका वीज़ा एक्सपायर हो रहा है, जो भी आपका लास्ट डे है छः महीने का, उससे छः हफ्ते पहले आपको एक्सटेंशन के लिए अप्लाई करना होगा। उसके लिए आपको थ्री सेवेंटी डॉलर्स पे करना होगा और उसके साथ आपको एक फॉर्म भरना पड़ेगा आई फाइव थर्टी नाइन और उसमें कुछ डिटेल्स भरने होंगे। और बेसिकली आपको पर्पस बताना होगा यूएस गवर्नमेंट को कि क्यों आप एक्सटेंड कराना चाहते हो अपना स्टे छः महीने के लिए और अमेरिका के अंदर। और साथ में आपको फाइनेंशियल स्टेटस दिखाना होगा, यानी कि अगेन आपको ये दिखाना होगा कि मेरे पास पैसे हैं कि मैं इसीलिए यूएस में रह पा रहा हूँ। सो गाइज यही सारे स्टेप्स हैं जो आपको फॉलो करने होंगे अगर आप चाहते हो अमेरिका Visitor Visa या टूरिस्ट वीज़ा पे आने के लिए, तो ये सारे स्टेप्स हैं जो आपको फॉलो करने होंगे। I hope कि आप लोगों को ये वीडियो हेल्पफुल लगी, आप लोगों को इन्फॉर्मेशन मिली विजिटर टूरिस्ट वीज़ा के बारे में। और गाइज मैं Instagram पे भी काफ़ी एक्टिव रहती हूँ और काफ़ी सारे पोस्ट और वीडियोस डालती रहती हूँ। तो अगर आप सब मुझे Instagram पे फॉलो करना चाहते हैं तो मेरी आईडी ये रही, fitlifebyamita। मुझे Instagram पे फॉलो कर लीजिएगा। और ये वीडियो मैं यहीं एंड करती हूँ और मिलती हूँ आप सबको अगले वीडियो में। और कोशिश करूँगी कि आप सबके लिए इसी तरीके से इन्फॉर्मेटिव वीडियो आगे भी मैं बनाती रहूँ। So alright guys, stay happy, stay fit, bye.